पिकासो की चित्रकला का जो मुख्य उद्देश्य है वह अधिक से अधिक बच्चा होने पर ज़ोर देता है। हमारी सभी समझदारियों को छोड़ते हुए जिस प्रकार बालक उन्मुक्त होकर चित्र बनाता है, सहज भाव भंगिमाएँ उसके चित्र में प्रकट होती हैं, उसके लिए प्रयास करता है और शायद प्रयास भी नहीं करता है, सहज ही उसकी चित्रकला उसकी तूलिका से प्रकट होती है, पेंसिल से प्रकट होती है। वही चाहता है पिकासो कि हम वापस बच्चे बन जाएँ, वही शुद्ध भाव लेकर सहज होकर चित्र बनाएँ, न कोई अपेक्षा लेकर कि इससे हमें कुछ मिलेगा। जिस प्रकार गुलाब खिलता है तो यह नहीं सोचता है कि कोई मुझे देखेगा या नहीं देखेगा। उसके मन में कोई भाव नहीं होता है, कोई आकांक्षा नहीं होती है। वही आकांक्षा एक चित्रकार के मन में होनी चाहिए, प्रत्येक मनुष्य के मन में होनी चाहिए कि वह निर्विकार होकर कार्य करे, अपने आनंद के लिए कार्य करें, न कि किसी अपेक्षा के लिए। तभी वह सफल हो पाएगा।